तो देखिए question number four, if a plus one upon a is equal to p, a is not equal to zero, then show that a cube plus one upon a cube is equal to p p square minus three. अभी ये क्वेश्चन देखने में मुश्किल लग रहा है, बट जैसे ही ये नज़र आया ए क्यूब और ए क्यूब, तो आपको समझ आना चाहिए कि ये जो क्वेश्चन है ये क्यूबिक EXPANSIONS का है।
Yes sir.
सुखी जी कोई डाउट आपको?
No.
Mishra ji आपको डाउट?
No sir.
बेटा याद रखिए जब भी ऐसा क्यूब नज़र आना शुरू हो जाए तो ये देखिए दो EXPANSIONS आपके ये चैप्टर में दो EXPANSIONS हैं, एक क्यूबिक EXPANSIONS है और दूसरी जो है वो स्क्वायर वाली है, सिर्फ यही दो हैं। अब जैसे ही क्यूब आपको नज़र आता है तो आपको समझ आ जाना चाहिए कि जो क्यूबिक EXPANSIONS हैं वही यूज़ हो रही हैं। मेरी बात समझ में आई नहीं आई?
Yes sir.
समझा सर।
जैसे ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, ये क्वेश्चन नाइन्थ लिखा हुआ है, तो इसमें यहाँ पर शायद कोई स्क्वायर यूज़ होगी, यहाँ क्यूबिक एक्सपेंशन यूज़ होगी। बात समझ आया नहीं आया?
Yes sir.
Yes sir.
आपको जब एग्जाम में आएगा क्वेश्चन आएगा, आपको समझ नहीं आएगा कि वो स्क्वायर है, क्यूबिक है या कोई और है, क्योंकि उसमें तो मिक्स्ड होगा, स्क्वायर भी होगा, क्यूब भी होगा। तो आपके पास जो हिंट है वो हिंट सिर्फ यही है कि जैसे ये क्वेश्चन में आपको क्यूब नज़र आ रहा है, ये क्वेश्चन में आपको क्यूब नज़र आ रहा है, तो क्यूबिक एक्सपेंशन से कुछ लेना देना होगा। भाई कोई डाउट है यहाँ तक?
No sir.
No sir.
अब डिटेल में बात हो चुकी है, क्यूबिक में ये EXPANSIONS हैं। अब EXPANSIONS तो ज़्यादा हैं, मतलब आठ दस हैं, बट याद तो करना पड़ेगा। मेरी बात समझ में आई?
Yes sir.
Mishra ji आवाज़ आ रही है नहीं आ रही?
आ रही है सर।
उसी तरह स्क्वायर में भी ये सात आठ आठ एक EXPANSIONS हैं। अब ये चैप्टर थोड़ा सा टेढ़ा है, इसीलिए बार बार प्रैक्टिस करोगे तो अच्छा रहेगा। बट हिंट जो है वो हिंट आपको मिल गया कि जब भी आपको कहीं पर क्यूब नज़र आएगा तो you get a fair amount of idea कि यार इसका लेना देना किसी क्यूबिक से ही होगा। मेरी बात समझ में आई?
समझा sir.
Yes sir.
भाई ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आ जाएगा आपको तो समझ नहीं आएगा ना कि क्या करूँ इसका। तो हिंट सिर्फ यही है कि अगर क्यूब लिखा हुआ है तो क्यूबिक से लेना देना होगा, इतनी बात तो समझ आनी चाहिए। जैसे ये क्वेश्चन अब एग्जाम में आ गया तो आपको देख के डर लगना शुरू हो जाएगा कि भाई क्या करें इसका, बट सिर्फ ये ध्यान रखना कि ये देखो क्यूब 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 नज़र आ रहा है तो इसका लेना देना किसी क्यूबिक एक्सपेंशन के साथ होगा।
Yes sir.
दूसरा जी कोई डाउट?
No sir.
यहाँ तक शांति है?
Yes.
Yes sir.
तो इसको देखा जाए, क्वेश्चन फोर्थ को देखा जाए ध्यान से। अब एक जो, एक जो स्टाइल है करने का हमारा क्वेश्चन वो बार बार ये है कि one plus a plus one upon a अगर पी के इक्वल है तो यहाँ पर अगर मुझे क्यूब नज़र आ रहा है तो एक चीज़ जो मैं कर सकता हूँ, you know without any much of understanding कि हाँ क्यूब है तो it would be related to something related to cube. So one thing that I can actually do is that I can write cubing both sides, cubing both sides. Cubing both side अगर गलत इंग्लिश है तो ऐसे लिख लीजिए, taking a cube on both sides, जो भी देख लीजिए। मेरी बात समझ आई नहीं आई?
समझा।
बेसिकली लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को आप क्यूब करना चाहते हैं। मिश्रा जी,
Yes sir.
Mishra ji square क्यों नहीं कर रहे?
कि क्वेश्चन में क्यूब है।
शाबाश, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन में क्यूब है। अगर क्वेश्चन में a square plus one upon a square होता तो फिर आप स्क्वायर करते। अब you know घर से निकलो कहीं तो जाओगे तो क्यूब नज़र आ रहा है तो आप क्यूबिंग बोथ साइड्स करना शुरू कर देते हो। भाई समझ आया नहीं आया?
समझा सर।
तो without much of a thought what we will do is हम दोनों साइड को क्यूब कर देंगे। A plus one upon a का whole cube is equal to P cube. मित्रों कोई doubt?
No sir.
Mishra ji यहाँ तक कोई डाउट है? मिश्रा जी यहाँ तक कोई डाउट है?
No sir.
Okay, अब देखिए ये इतना बड़ा क्वेश्चन जो आपको डर लग रहा था देख देख के, वो एक्चुअल में है इतना छोटा सा question. A plus one upon a जो है वो पी के इक्वल दिया हुआ है, आपने दोनों साइड को क्यूब किया। मेरी बात समझ आई नहीं आई?
Yes sir.
तो a plus one upon a का क्यूब जो है वो क्यूबिक एक्सपेंशन अगर आपको याद है तो वो होगा a cube plus one upon a cube plus three a plus one upon a. Mishra ji को डाउट?
No sir.
तो basically a cube plus one upon a cube की जो वैल्यू है वो किसके इक्वल है? किसके इक्वल है? A plus one upon a का whole cube minus three a plus one upon a. Mishra ji को डाउट?
No sir.
Minus कैसे होगा?
बेटा ये जो प्लस है जब ये इस साइड चले जाएगा तो माइनस हो जाएगा।
अच्छा, ओके।
मिश्रा जी कोई डाउट?
No sir.
अगर यहाँ तो कोई डाउट नहीं है फिर तो चीज़ें आसान है, क्योंकि फॉर अ सिंपल रीज़न कि ये पी क्यूब है, ये देखो, और ये पी है। नहीं समझ में आया?
समझा।
मिश्रा जी कोई डाउट?
No sir.
आपको खुद समझ आ जाएगा कि जो बड़ा क्वेश्चन लग रहा था, जिसको देख के दिमाग खराब हो रहा था, वो एक्चुअल में दो लाइन का क्वेश्चन है। तो a plus one upon a cube, a plus one upon a का होल क्यूब, यहाँ पी क्यूब डाल दिया। A plus one upon a की जो वैल्यू है वो पी डाल दी, तो ये p cube minus three p आ गया। नहीं समझ में आया भाई?
समझा सर।
अब यहाँ अध्यापक ने गलती की है, आपने गलती नहीं करनी। आपको गलती नज़र आ रही है मिश्रा जी? मैडम आपको नज़र आ रही है?
सर आपने पी की वैल्यू नहीं डाली थी थ्री।
शाबाश। मैंने पी को कॉमन लेना चाहिए, यहाँ पर छूटेगा पी स्क्वायर और यहाँ छूटेगा माइनस थ्री। मेरी बात समझ में आई?
यस सर।
भाई गलती समझ आई नहीं आई?
यस सर, समझा।
मिश्रा जी पी कॉमन ले सकते हो ना यार, तो ये आ जाएगा पी स्क्वायर माइनस थ्री। नहीं समझ आया मिश्रा जी? डाउट है?
No sir.
ये यहाँ पर लिखा हुआ है p into p square minus three, ये देखिए p into p square minus three, कोई डाउट?
नहीं सर।
No sir.
तो जो इतना बड़ा क्वेश्चन आपको नज़र आ रहा था भूत की तरह, वो छोटा सा क्वेश्चन था। कोई डाउट?
नहीं।
No sir.